Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Technical Mantosh Dey में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास पैन कार्ड है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने अपने पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं करवाया है तो इनकम टैक्स की तरफ से 31 मार्च तक लास्ट डेट अपडेट किया गया है। फ्रेंड्स, आप जल्द से अपने पैन को आधार से लिंक करवा ले, अन्यथा आपको हजार रुपए की पेनल्टी देनी पड़ सकती है। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने अपने पैन कार्ड को लिंक करवाया है या नहीं करवाया है, अगर आप डाउट में हैं तो आप जल्द से ये वीडियो देखकर अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में कंप्लीट बताया गया है कि अगर आपका पैन कार्ड आधार से लिंक है तो आप इसके स्टेटस को किस तरह से चेक कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को पूरा वॉच करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। तो चलिए हम लोग ब्राउजर को ओपन कर लेते हैं। ब्राउजर को ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप कर देना है इनकम टैक्स। आपको इनकम टैक्स लिख लेने के बाद सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आपको जो फर्स्ट वाला लिंक देखने के लिए मिल रहा है, ये फर्स्ट वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का जो ऑफिशियल पोर्टल है वो यहाँ पे आपका ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है क्विक लिंक्स। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है लिंक आधार स्टेटस। तो आपको इस वाले ऑप्शन पे टच करना है। इस वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आपका पैन कार्ड आधार से लिंक है या नहीं है आसानी से आप जान सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपका जो पैन कार्ड का नंबर है वो नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो आधार नंबर है वो आधार नंबर को यहाँ पे फिल कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है व्यू लिंक आधार स्टेटस, आपको इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए पहले हम लोग ये डिटेल्स को फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना पैन कार्ड का नंबर और आधार का जो नंबर है वो दोनों फिल कर दिए हैं। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, व्यू लिंक आधार स्टेटस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने एक मैसेज आ चुका है। यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है your PAN is already link to your given Aadhaar number. तो यहाँ पे आपका जो पैन कार्ड है वो आधार से लिंक किया हुआ है फ्रेंड्स। अगर आपका पैन कार्ड आधार से लिंक किया हुआ नहीं है तो यहाँ पे आपको नहीं दिखेगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप पेनल्टी देने से भी बच सकते हैं और आसानी से चेक कर सकते हैं कि आपका pan card आधार से लिंक है या नहीं है। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you.